Realme 12 Plus versus Vivo Y200E5G smartphone देखर यहां पे न, एक दंग जो प्राइज है वो काफी सटीक है और फोन भी काफी दोनों तगड़े हैं लेकिन आपको तो लेना एक ही है न तो यकीन मानें, मैं आपका पैसा बिल्कुल सही जगा जाए पूरा अपना प्रियास करूँगा टेकनिकल स्पेसिफिकेशन, मतलब डीप डाइव जाकर यहां पे मैं कंपेर करने माला हूँ कि आखिर इन दोनों में से कौन सा बेस्ट स्मार्टफोन है आपके लिए तो आई स्टार्ट करते हैं बीना कि सेंटरों बगरेगा पीछे के साड़ में वीगन लेदर यहां पे दोनों स्मार्टफोन में या फिर कहूं एक लेदर पैनल मिल जाता है आगे के साड़ से सेंटर पंचोल डिजाइन और जो फ्रेम रहता है दोनों फोन में प्लास्टिक का देखनी को मिल जाता है अब इसके लाबा हाकच पोट्स और बटन की बात के जाए दोशकर यहां पे 3.5 है मामवला jackall दोनों फोन में देखनी को मिल जाता है इस्टुडियो स्टूरीब भी दोनों फोन मैं देखनी को मिल जाता है अंतर यह है कि hybrid sim slot आपको मिल जाता है दोस्तों Vivo में जबकि यहाँ पर dual nano sim slot मिल जाता है Realme में वोई इसले की बात कते सबसे पहले वीवो की 6.6 inches का एक AMOLED full HD plus version 120 Hz refresh rate 395 ppi और 1800 nits जो है P brightness level Realme की बात किया जाए 6.6 inches का एक AMOLED यहाँ भी है full HD 120 Hz refresh rate यहाँ भी है लेकिन यहाँ पर 395 ppi तो है लेकिन जो brightness वो लगभग 1000 nits जो है आसपास होने वाला है मैं पहले वीडियो बना रहा हूँ लगभग यही निकल के आएगा अब बात दिमाग में आते हैं कि बाखिर Snapdragon 4 Gen 2 अगर compare किया जाना है आप आंदर तो इस score से ही देखकर समझ सकते हैं कि लगभग लगभग equally perform करने वाला है क्योंकि यहाँ दोनों ही फोल में जो RAM, ROM टाइफ है वो भी सेम है LPWDR 4X and UOFS 2.2 दोनों ही सेम देखनी को मिल जाता है तो यहाँ पर भी मतलब आप समझे अकु अब यहाँ बात करते हैं सबसे में टॉपिक हो है क्यामरा किसका तगड़ा होने वाला है देखर यहाँ पे नहीं बात के जाए सबसे पहले वीव के आपको मिल जाता है 64 MP का में कैमरा प्लस आपको 2 MP मैक्रो और एक ख्लीकर सेंसर है जो मेरे इसाफ से भाइत एक ही क्यामरा है विदाउट OIS वह है 64 MP, आगे के साइट से 16 MP और वीडियो रिकार्डिंग के फिल्टीज की बात कर जाए अब टू हाई में तो 1080p 30fps आगे और पीछे दुनों साइट से आप कर सकते हैं और वीडियो रिकार्डिंग के बात कर जाए तो भाइए 50 MP का यहां पे OIS के साथ कैमरा सेंसर प्लस 8 MP का एक अल्टरवाइड है 2 MP मैक्रो के नाम पर आगे के साइट से 16 MP देखने कूलता है और वीडियो रिकार्डिंग के बात कर जाए तो 4K रिकार्डिंग 30fps पीछे के सा अब इसके लगा कोई छोटे मोटे पॉइंट जैसे की वाइफाइ 5 Bluetooth 5.0 के साथ आपको मिल जाता है वीवो वाला जबकि रियल्मी वाइफाइ 6E Bluetooth 5.2 के साथ आता है अब इन सभी बातों के एक तरब करते हैं निस्कर से फोजते हैं किसमें कितना है दम अब देकर यहाँ प जाता है तीसरा आपसे नमन जाता है उसका वाइफाइ वर्जन 6E Bluetooth 5.2 उसके बाद लुक ही देख लीजिए काफी अच्छा मिल जाता है तो यह कुछ ऐसे ही पॉइंट्स है जो आपको थुड़ा सा कमी मासूस कराएंगे दस्तों वीवो में और वीवो की रही बात तो वहा जाता है जाता है जाता है